अंप स्लामूलेकूम, जी स्टूडेंट्स आज आसी सबतो पैला टापिक, सबतो पैला में टापिक, जबान ते जबान दी तारीर, एद विच तेन सब टापिक्ष ने, ओ असी आज बेखा गे सब तो पहला टापिक पंजाबी बोली दे पुछोकड बारे तुसी की जान दे पंजाबी जबान बोली लेंग्वेज जबान नो कहन दे ने पुछोकड पसमंजर बैक्गराउंड ओरीजन नो कहन दे ने हिस्ट्री मुराद हो सरदर पंजाबी जबान दी हिस चेंज होया, 16 तो पेपर हो रहे नहीं, कोई 5 साल हो चुके नहीं, इस पैटरन ते पेपर हो दे, लेकिन एदे चुह हाले था, 16 नंबर दा क्वेस्चन नहीं आया, लेकिन आ भी सकता है, क्योंकि हो हर साल ट्रेंड चेंज करता है, पहला 16-17 वेचो दा ट्रेंड शाहिरी वाल उन्हें, जड़ा आप mostly skip कर दे सी students, तनकीदों तहकीक वाला portion, हमेशा तो ही students skip कर देंदा सी, last year 2020 वेचो उन्हें, उदे विचो दो question दे दे देने, so next time, एक ते तुसी तहकीकों तनकीद skip नहीं करना, मेबी वेचो फिर दो आजान, और तुसी या first skip नहीं करना, मेबी एदे वेचो फोल फिलाज 16 नमर दा question दे दे, so एदे वेचो वैसे ते पूरी book के, पंजाबी बोली दा पिछोकड किताब दा नाए, मौमद आसिफ खान दा आथर या नाए, दा मुसन्निफ दा, लेकिन question जड़ाए दे जो बनदा है, ओ बन्यादी दा दे आए, कि पंजाबी जबान दी तारीख या पंजाबी जबान दे पिछोकड बारे तुसी की जान दे हो, so एदे वेचे है, शुरू वेच्टिया तारफ मुक्तसर जाए, पहरा ग्राफ मौमद आसिफ खान पंजाबी जबा काफी सारीय किताबा ने क्रिटिसिजन दिया, एडिटर रिसाला कर दे रहे, एडिटर सी, माहिरे लिसानियाद, लिंग्विस्टिक्स दे माहिर, सचे सुचे अधीब, और इस तो इलावा जड़ी सब तो वड़ी खूबी सी, काफी सारीय जबाना, उर्दू, अंग्रेजी फार्सी, सिंदी, हिंदी ते संसेकरत जबान दे माहिर सी, जलंदर वेच पैदा हुए, उन्नी सो उनती पैदायश एह नहीं लिखना, सिरफ तुसी नहीं पहला पैराग्राफ लिखना है, वैसे ही दासरे हमाँ, उनिस सथाली वेच माईग्रेट कारके लह रागे, प्राइवेट तोर्दे तालिमा असल किती, उनिस सच्वेजा शत्वेजा वेच लेखनधा आगास कीता, उनिस सथास तो मैनावार रसाला पंजाबी अदब जारी कीता, 1970 के रिसाला निकलता रहा उदे एडिटर सी कुछ अरसा डैपूटेशन थे सोरी कॉंट्रेक्ट थे पंजाब यूनिवरस्टी वेच भी पढ़ा दे रहे क्योंके पर्मानेंट इंप्लाई नहीं सी पाकिस्तान पंजाबी अद्भी बूर्ड पंजाबी जबानों अजब दी तरकी दे तर्वीज वास्ते इदारा बनेया उदी प्रमोशन वास्ते ना देन रात काम कीता 2000 इस वीवेच फौथ होए इनहांदा काफी सारा काम में कुछ किताबादे ना अथले देते होए ने बस एक नजर वेख लेगा असल वेच एड टापिक जड़ा है लेंथी टापिक सी लेकिन इनू थोड़ा जिया महदूद कार देता है और इदे दो क्वेस्टन कार देते हैं तो आड़ा फोकस सिरफ सुवाल नमबर एक कुते होएगा सुवाल नमबर एक तुसी पेपर वास्ते तियार करना है तेन पेज़ेज दा क्वेस्टन है कोई मुश्कल कोई लंबा नहीं है और कोई एदे वेच ऐसी समझन वाली शाय नहीं है इन्शालला लेक्चर सुनन तो बाद ही तुसी नहीं अराम नल लिख लवोगी सुवाल नमबर दो सिरफ एक वारी रेडिंग कार लेना तेज फरक है वे एक और दो वेच असल वेच पज़ाबी बोली दा पिछोकर किताब वेच टोटल चार मज़ामीन ने यानि बोक एक सुसाठ पेज़े दी बोक के और यदे चार अलग अलग मज़मून जड़े मुक्तलिफ वक्तां में चुना मुक्तलिफ जगा दे लिखे वो कठे करके पबलिश कीते गए ने सुवाल नमबर एक वेच सिरफ फोकस है तीसरे मज़मून होते सुवाल नमबर एक साठा रेलिवेंट मज़मून वी तीसरे मज़मून है या फिर पंजाबी एक गहर आरही जबाने मुम्मद आसफ़ा दे हवाले नाल साबित करो जड़ा सुवाल नमबर दो है ओदे वेच ये बाकी जड़े तेन मज़मीन ने पहला मज़मून फड़े पंडार दूसरा मज़मून पंग्रेमा प्झाबी बुली ता पिछोक्र प्झाबी जबान के अजजाए तरकी बी ए मज़मून और दो वेचे औना चारा मज़मून दा अनेलसिस को दे वेच देता हुए तो तीसरा मजमून और पहला स्वाल ते सेम ने अगर तुसी क्वेस्चन नमबर डू पढ़ लोगे तो अनुजड़ यह अडिशनल तेन मज़ा में ने किताब विछ उना दा भी पता लग जाएगा ते फिर तो अनुजड़ स्वाल नमबर दो अटेम्ट करना भावेगा अगर उना दा जड़ा तीसरा नज़री आए या फिर पंजाबी जबान दी तारीख ते फिर सिरफ तो अड़ा फोकस क्वेस्चन नमबर वन नो ते रवेगा इस चीज़नों जड़ा समझ लगो जी एथ तो स्टार्ट होएगा पंजाबी टेर पुराणी जबाने और यदिया जड़ां हजारां वरे या पहले दी पंजाब तर ती जिन्नू इंटर सिविलाइजेशन याद रखो पंजाब दा मौजूदा ना पंजाब और इस जबान दा पंजाबी ना पंद्रा सोग यानि पंद्रमी सदी तो पहले दा नहीं है पंद्रमी भी नहीं बलके सोलमी सदी क्योंकि अक्बर बादशा ने इस इलाके दे ना पंजाब दे इस जबान दे ना पंजाबी रखवाया सी उस तो पहले इस इलाके दे मुख्लिफ ना सी जना विचो एक ना इंडस सिविलाइजेशन भी सी या फिर साथ दर्याओं की सरजमीन सब्त संदू भी एदा ना रहाए एदियां जड़ा यानी पंजाबी जबान दियां जड़ा हजारां बरे यां पहले दी पंजाब तर्थी विचों खुटदियां ने अफसोस भी गाला है वे के इनी पुराणी जबान होन दे बावजूद भी एदे सोमे मौाख़ज औरीजन सोर्स आरियां दी आमदनाल जोड़े जान देने याद रखो ड्रेवेडियन्स ते आरियन्स इस इस इलाके वेच आन वाले इन्वेडर्स या हमलावर ने ओए तो दे लोकल लोग नहीं सी सो इस जबान बारे मुस्तशरिकीन औरियन्टलिस्ट अंग्रेज जदो एथे तशरीफ ले आए उनने गल्त नजरिया कायम कार देता कि आरियन्स जड़े आए सी ओ असल वेच अंग्रेजा दे फूर फादर्स सी अबावजदाद सी और उनने आरियन्ट ने आ के आए इलाका आबाद कीता सी असल वेच इस नजरिये दे पस मनजर वेच गाल लेह सी कि उनना एक जिस्टिफिकेशन या एक जवाज मिल जाए क्योए थे हकूमत कर सका यानि की जिस्टिफिकेशन की जवाज के आए धर्ती ओना दे अबावजदाद दी धर्ती है हाला के आरिया दे आन तो पहले भी काफी अर्सा पहले या धर्ती ना सिरफ आबाद सी सगू तेहजीबों सकाफत दी चोटी तक पहुंची होई सी अहम गालियाद रखनवाली लेकिन मसला की ये 18, 18, 19 जा वेज कबजा होया जिस पहले अंग्रेजा दा 19 सोच यानि वीवी सदी दे शुरू वेच सानू हडपा ते मौझयो दाड़ो सिविलाइजेशन दे असार जिसले दर्यास्त होई ते फिर पता लगा कि आरियन्स ते सिर्फ पंद्रा सो कबल मसीवेचे से लाके वेचाह सी लेकिन ऐ धर्ती थे तेनाजार साड़े तेनाजार साल पहले ऐ तहजीबा जिसे वेच रपा सिविलाइजेशन ते मौझयो दाड़ो सिविलाइजेशन मौझग सी ऐ उस तो 2000 साल पहले या 500 साल पहले भी आबाद सी लेज़ा फिर खुद बखुद इस नजरियती मौत वाकिया हो गई कि आरिया इस इस इलाके विच आके उना नया इलाका आबाद की तासी क्योंकि उस तो जड़े स्टेप बाई स्टेप खुदाई जो जड़ियां खंडराद मे लेने वो जड़ा सब तो पहला स्टेप पे हो 1500 कबल मसी ता ओर आरियन बिलोंग करता है लेकिन जड़ा दूसरा स्टेप पे हो 500 कबल मसी ओर ड्रेवेडियन दसे जान देने और जड़ा उस तो थले स्टेप पे हो 3500 साल कबल मसी और हो असल विच इस इलाके दे लोकल लोग सी बाशेंदे सी जड़े शुरू तो ही एथे मुकीम सी रह रहे सी अच्छा जी अगे आरियां दे आन तो काफी अर्सा पहले अगरती ना सिरफ आबाद सी सगो तैजीबों सकाफती चोटी तक होंची होई सी तो सी मिशाल वासते है हड़ापा सिविलाईजेशन दे खंडराद तो मौझो दाड़ो सिविलाईजेशन जाके विजट कर सकते हो जाके नहीं कर सकते हो यूट्यूब हुथे तो सी कलिप वेख सकते हो इसे तरह एक मूवी 2016 विच हरितिक रोशन दी मूवी मौज्यो दाड़ो आई सी अगर तुसी नहीं वेखी देओ मूवी जरूर वेखो ओधे विच उना बड़ी खुबसूरती नाल इस इलाके दी जड़ी एक रिच सिविलाइजेशन सी उधा मनजर पेश कीता है और ओधे विच एक जड़ी अहम गाल खासता औरते याद रखन दे काबल बेशक दुबारा मूवी वेख लेना ओधे विच उना ने हड़ा पानू सेंटर पॉइंट या दारोल अकूमत या कैपिटल मत बखाया है यानि हड़ा पादे लोग जड़े ने उस वेले रूलर सी हुकमरान सी हुकमरानी कार रहे सी और हड़ा पानू सेंटर पॉइंट दा या कैपिटल दा दरजा हासिल सी जादके मौजो दारो वाले उना तो फॉफस दा सी ऐ उदा बुनियादी थीन उस मूवी दा आसफ खान साब ने अपनी किताब पंजाबी बोली दा पिछोकर दे जरीए ऐसाबित करन दी कोशिश कीती है कि पंजाबी एक कदीम पुरानी ते गैर आरियाई जबान है यानि एदा आरियन्द नाल आरियन्स यानि इन्वेडर्स नाले दा कोई लेंड देन में आई ओदों दी जबान है जड़ो आरिया ते दरावड इस तरती उत्ते वारत नहीं होए सी यानि उन्हा दे आन तो पहले है थे लोकल लोग रह रहे सी और लोकल कबाईल दा ना भी उन्हा विछ लिख लिखिया कूल, भेल, संथाल, जावरा, कांग वगेरा ऐस सारे लोकल कबाईल सी जड़े इन्हा इन्वेडर्स दे आन दो पहले है थे रह रहे सी और जेना ने ऐए अलाका याए सिविलाजेशन आबाद कीती सी उन्हा दा लाइस्टाइल किस तरह दा सी हो खंडर आज भी दस देने कि आज तो जडर्च भी चाल चल दे सीॉ चल्द लेकर डर्यामा वी इस लेए उटन लेवल इना अप हो sweetheart भी चाल लेखन लेकर रह्द लेखन बाबन नावाद दस्थी तरह अना आज इस दो केचों जानदा सी सो असी एह हुई वेखणा है कि इन्नी रिच सिविलाइजेशन जड़ी है एकेमे पॉसिबल है एकेमे हो सकता है कि अधी कोई अपनी जबान ना हुए मुअमादासफ खान साब ने एह हुई थाबद कीता है अपने इस मजमून वेच के ओदो दी जबाने जदो आरिया ते दिरावर्ड एस इलाके वेच एस तरतियुते वारत नहीं होए सी एस लई एदा वेधी वेधी जबाने आरियन्स दी जिजे वेच उना ने अथे आके बाद वेच अपनी अमजबी किताबां वेध भी लिखे सी सन सिकरत वेधी दही ना सन सिकरत है यानि तहरीरी जबान सन सिकरत हो गई ते बोल चाल वाली जबान वेधी दही पर अकरत एजडिया लोकल जबाना सी या फिर आप ब्रेंश है भी लोकल जबाना सी इनना नाल कोई तल्लक नहीं है यानि लोकल कवाइल जड़े ने ओ आल्रेडी मौजूद सी आल्रेडी उना दी रिच सिविलाइजेशन सी तो यकीनन उना दी अपनी जबान भी सी अगी जड़ी गाल मैं तो अदसी है मुझासब खान दीया किताब पजाबी बूली दा पिछोकर चार वको वक मजमूना दा मजमूआ जड़े कठे करके एक किताबी सूरत बेच चापे गए इने तीसरा मजमून सब तो लंबा है सो सफियां विच फैले आ हुए है इस मजमून दा आगाज पंजाबी जबान दी अब्तदा बारे तिन नजरियाद तो होंदा है ए तिन नजरियाद उसे रटा लाने ने जी एननो आज़ेटेस लिखना पेना है बाकी सारा अपने लफ़तां विच लिखना है मैं इन्शाला एक्स्प्लेन कर देना तो उनो याद करने असान हो जानगे पंजाबी जबान ए बोली लफ़ जड़ा है अंग्रेजा दी राए वे ओ केंदेने के इस सवाले ना तेन नजरिये ने पहला नजरिया वेदी बोली तो संसिकरत होंद वे चाही यानि आरियन्जे से लाके वे चाहे और उना दी जबान वेदी जबान सी वेदी जस पहले तहरीर होगे ते उस तहरीरी जबान नो संसिकरत दना दे दिता गया यानि वेदी बोली तो वेदी जबान तो संसिकरत होंद वे चाही वजूद वे चाही संसिकरत नो पाननी ने अश्टा दे आई राही संसिक्रत नो पाननी पाननी आथर ने में अश्टा दे आई दुनिया दी कदीम तरीन ग्राइमर दी किताब पाननी साब मुल्तान देला के देरेन वाले सी इनने अश्टा दे आई लिखी सी और आप उन्यादी तोर दे ग्राइमर दी किताब ये तुनिया दी कदीम तरीन किताब ग्राइमर दी जड़ी आजिकाल भी मौजू होते संसिक्रत नो पाननी साब ने अश्टा दियाई किताब राही के जरिये ग्राइमर दे असूला वेच जकर देता उदे नो फाइदा की होया के लिखती संसिक्रत तहरीरी संसिक्रत वेच एक सार्ता यानी सेम रही पर बोल चाल दी संसिक्रत वटदी वटदी पराकरत बन गई पूरी दुनिया वेच इंग्लिश लिखने या पूरी दुनिया वेच इंग्लिश लिखने या पूरी दुनिया वेच इंग्लिश लिखने या पूरी दुनिया वेच फालो करने या ते पूरी दुनिया वेच हो दा उस ग्राइमर दे मताबिक ग्रामेटिकली लिखे जान दे हवाले नाल अंग्रेजी से में बोले जान दे हवाले नाल तुसी वेखो कि उसी ग्राइमर दा ख्याल नहीं रखिया जान दा सिर्फ अपनी गालकनवे करनी हों दिये दे ओ दे विच गल्तियां हो सकती या नहीं जनी तब्दीली हो सकती है लेकिन तहरीरी जबान हमेशा पूरी दुनिया वेच एक कोई लिखी जान दी है क्योंकि ग्राइमर फॉलो हों दी है पाननी साब ने भी एहोई एहत्माम कीता सी कि जबान चेंज होना शुरू हो गई सी लोकल जबान हो दे विच मिक्स हों दी जा रही सी तो उनाने तमाम कीता कि रूल रेगुलेशन बना दिते जान ताके कमस कम तहरीरी जबान एक कोई रही बूल चाल दी संसिकरत जड़िए और तबदील हों दी गई और वास्ता आस्ता प्राकरत बढ़ गई यानि जड़िया लोकल लेंगवेजे सी उनाने उदे उते खासा असर कीता और चेंज हो गए प्राकरत बढ़ गई एहो प्राकरत अगां जागे जागे आप ब्रेंच विच बाट गई आप ब्रेंच दे प्राकरत उस जबाना ने जड़िया मुक्तलिफ जबाना दे मेलन नाल बढ़ गई एदे तो अजोकिया हैं दार्याई बोलिया ने जनम लेया पंजाब विच पंजाबी सिंद विच सिंदी बंगाल विच बंगाली बगईरा यनि हैं मुस्तशरी कें दा ओरियंटलिस्ट दा मगर्बी स्कालर्ज दा यॉर्पियन स्कालर्ज दा नजरी आए कि वेदी तो संसेकरत बढ़ी संसेकरत तो प्राकरत बढ़ी प्राकरत तो अब भरेंश बढ़ी ते अब भरेंश तो पंजाबी सिंदी बंगाली वगईरा वजूद विच आईयां लेकिन आए घल्द नजरी आए दूसरा नजरिया भी इससे तरह देए हिंद आरेयाई बोलियां सिद्धियां वेदी दी कुखों कुख पेड नो कहन देने के वेदी विच्चों पैदा हुई या या दर्मयान वाले सोर्स चाड़ रहा देने वेदी विच्चों निकली या लेकिन एवी गल्फ नजरिया है तीसरा नजरिया जड़ा अथेंटिक नजरिया है कि पंजाबी एक गेर आरेयाई जबान है और मौमद आसफ खान साब ने इस नजरिया नो डिफेंड करन वस्ते पूरा 110 पेज़ दा मजमून लिख गया है मौमद आसफ खान पहले दो नजरिया नाल इखतलाफ कर देने क्यों ये कोई भी जबान किसे दूसरी जबान विच्चों पैदा नहीं होंदी याद रखो जबाना दे हवाले नाल रूल रेगुलेशन ने एक जबान दूसरी विच्चों नहीं निकल साइथी क्यों क्योंकि हर जबान दी अपनी वकैबलरी और हर जबान दा अपना संटेंस स्ट्रक्चर यानि गराइमर होंदी है हाँ बाज बाद लफ़ जाली ते मैज कारजन दी है मतलब संसेकरत ये कुछ लफ़ पंजाबी जबान वेच मौजूद ने तो ओदे तो ये यॉर्पियन्स ने कहा देता कि ऐ संसेकरत विच्चों निकली है हाला कि जैसे लाके वेच ज़्यादा जबाना बोलिया जा रही हों ओथो जबाना अपने जरूरत वास्ते एक दूसरे को लो लफ़ ले लें दियाने दे दें दियाने अच्छा जी आसब खांसाब का कहना कि कोई जबान किसे दूसरी विच्चों नहीं पुट दी गल्द गाले क्योंके वेटी तो संसिक्रत संसिक्रत तो प्राकरत ते प्राकरत तो अप ब्रेंश ते ओदे तो मुझूदा जबाना यानि पंजाबी सिंधी बंगाली वजूद वे चाहियां बिलकुल गल्द बेबनियाद गाले ही दूजा नजरी अभी गल्द थे क्योंके पंजाबी ते हैं तारे आई अजोकियां बोलियां सारियां वेदी जबान विच्चों निकली याने लेकिन ऐस सारियां बोलियां ग्राइमर दे इतबार नाल संसिक्रत तो बिलकुल अलग थलग ने ठीक है जी जिसवेले ग्राइमर अलागे संसिक्रत तो बिलकुल ग्राइमर अलागे फिर किस्तरH पोसी वहले के संसिक्रत विच्चों निकली याने है मुम्मद आस्फ खान तीसरे नजरिये देहा के वेच ने यानि यो पंजाबी नो गेर आरियाई जबान मन देने इस नजरिये नो तक्वियत केमे मिली यानि केमे इस नजरिये दी वर्थ बनी सवां, हडपा और सराइक खोला सराइक खोला बिलोचस्तान दे लाके वेचे वी खंडराद दर्याफ्त होई ने हडपा तो अनू पताए और सवां सिविलाइजेशन जड़ा साड़ा पोटोवारदा इलाका है एतो दे खंडराद दी खटाई यानि खुदाई नेगरेटिव आस्टरक्त दरावडां दे पंजाब वेच आन अच्छा ये दो पैरलल स्टडीज ने पहली दे है खंडराद यानि खंडराद तो पता लगा कि जी मुक्तलिफ इलाके वेचे मुक्तलिफ कौमा थे रही है और दूसरे जड़े स्टडी ये नाल पैरलल जी दो पता लगा कि नेगरेटिव आस्टरक्त दरावड का वायल ने आसल वेच एंत्रोपॉलोजिस्ट ने माहरे बश्रियाद ने जिनना ने खोपडियां टांचेयां दी एक एक इलाके दे लोग नहीं है आज कल ते होर जिन्दत आ आगी है आज कल ते जिननेटिक स्टेडी शुरू हो गई है यानी और डीन ने और दूसरा तीसरा जड़ा उदे तो पता लग जानता है कि केड़ा किस नसल दा बंदा है उगेंदा है के सवाहन हडपा सराइ खुला दे खंडरात इस नजरिया नो तकवियत दे ने क्योंकि आप पहले जिसले नजरिया काइम कीता गया उस वेले तक खंडरात दर्याफ्त नई सी होए है तकरीबार ननी सो बी, ननी सो दास, ननी सो तीज़ा जमाना है आरियाई कबीलें था जिकर, रिगवेद जड़ी आरियन्ज ने किताबां लिखिया, मजबी किताबां, जड़े चार वेद ने, पहला रिगवेद सब्तो पुराणा, एक जार कबल मसीवेच लिखिया गया, दूसरा वेद साम वेद, तीसरा यजर वेद, चोथा अथर वेद, इना वेदा मेंचे, गैर मुकामी कबायली, गैर आरियाई कबायलता जिकर मौझूद दे, जड़े जड़े दूसरे ने, जड़े लोकल लोग सी, उननों शुदर या मलीच या नापाक जाहिर कीता है, इसे तरह वेदी ते संसिकरत मेंचे, गैर आरियाई लफजा दी मौझ यानि वेदा मेंचे, जड़े एकजार कबल मसी वेचे रेक वेद लिखिया गया, उनने वेचे गैर आरियाई लफज कित हुआए, यानि यह ते लोकल लोग मौझूद सी, इना जा जिस वे ले आरियन्स नाल मेल जोल होया, जिस वे ले वेदी जबान वेगड रही सी, ते खुद ही इस गालदा प्रूफ है कि लोकल लोग है सी, लोकल जबाना है सी, जड़िया तेजी नाल एक बारवान वाली जबान उते असर अंदाज हो रही हैं सी, लियाज़ा ओ, मतलब गैर महसूस तरीके नाल, लोकल जबान दे लफज को दा हिसा बन रही सी, तो इना चीज अब इनो आर्याई जबान मननण वाले महरीने लिसानियात दे सारे दावे उदों चूप साबित होए, जड़ो असारे कदीमा दे महरीन दे धरती दे खंडरात खलेओं एक एजया वसेब दर्याफ्ट कर लेया, जो आर्याँ दे आन तो हजारा साल पहले टीसी उते सी, यान उननी सो वी तो लेके तीदे दो रांग, एक वाकिया दास देना जी, बड़ी रिसर्च सी है, उननी सो बाई वेच जड़ी कराची तो बंबई तक एर अपना रेलवे लाइन बिचाई गई, इदा मकस्द की सी कि जड़ा सिंदे अलाके दी कपास है, पंजाब दा गला है, वो बंदर गादे जरीए बार पुचाया जाए, यनि वो जड़ी लुट मार कर रहे सी, जड़ा खाम रा मटेरियल एक तो ले जा रहे सी, उते वीच तेजी आ सके, अंग्रेज ठेकेदार सी और लोकल अनपड किसम दे मजदूर सी, साइवाल हड़ा पादे लाके विच्च अनपादे जरीए, जड़े तो रेलेवय ट्रेक गुजर रहे सी, बनारे सी, कनस्ट्रक्शन हो रहे सी, तो मजदूरा नो पुखता इटां मिलनिया शुरू हो गए usi द दोरान, और हजारा लखां दे हिसाब इटां खोद के कनस्ट्रक्शन वेच इस्तमाल कर दैंगा, उस किना मतलब प्राफिट और बच्चत होई होएगी लेकिन आ किसे नहीं सोचिया कि कितों आई याने कियों आई याने किने दफन की थियाने अगर इस बारहल कोज भी सी कोज से आने भी सी सर जार्ज मार्शल साइट अंजिनियर सी ओ आया उन्हें वेखिया सूर्थे आलदा जा किता और खुदाई शुरू कीती और थलो पूरा हडपा सिविलाइजेशन निकल आई याद रखो जो इस फेले मौजूद हैं सिर्फ 30 परसेंट है 70 परसेंट जाया हो गया या दूसरी गाले इस तरह कर सकते हो कि हडपा ते मोंजियों दाड़ों दे दरम्यान तकरीबन पाकिस्तानों अगर मर्कज मन्या जाए तो पूरे डाया मेटर यानि चार पासे चार चुफेरे 1000 किलो मेटर दे एरिये विच आज भी जगा जगा होते दफन शुदा तहजीबा मौजूद ने सानुजरूरत ये समर दिये इस चीज दी लोड़े कि आर्कियालोजी डपार् अच्छा जी मौमद आसफ खान दे मुताबक सब नाड़ों पहले दरावर्ड कौम इस तर्थी उत्ते बाईरी हमलावरा दी शकल विच आई सी यानि एक नज़री आया है वे ओ कहन देने के दरावर्ड या ड्रेवेडियन्स जड़ेने ओ लोकल सी लेकिन आसफ खान साब औ और काफी सारे स्कालर्ज ने आ किया है कि ड्रेवेडियन्स भी इनवेडर सी हमलावर सी ओ आरियन्स तो भी कोई एक अजार या पाईस सो साल पहले इस इलाके विच वारत हुए और एथे आके मुकामी लोका नो अपना महकूम बना के खोज हाकेम बन गए ओना दी जबान न पहले माहरीने ले सानियाद ने उना दी जबान नो वेदी बोली आरिया दी जबान नो वेदी बोली किया उना वेदी बोली और संसिक्रत यानी वेदी बोल चाल दी जबान ते जिस वेले तहरीर हो गई उस संसिक्रत बन गई अपने मुकदस किताब रिग वेद लिखी जो पंजाब विच लिखी गई सी मुम्मद आसफ खान दे बकौल कदेब पाकिस्तान दी समाजी सियासी ते एक्तिसादी तारीख लिखन लई इस तो वड़ी ते मौत पर किताब दुनिया विच कोई हो नहीं क्यों जे ऐ किताब सब्त संदू यनि पंजाब विच लिखी गई सी पहला जड़ा बिलकुल मशर्की पासे ओ दर्याए घागर या दर्याए हाकडा या दर्याए सरस्वती मुक्तलिफ किताबां जोते हैं मुक्तलिफ नान है तो से यूट्यूब ते हाकडा सिविलाइजेशन सर्च करो तो पूरा जड़ा राजस्तान स्टेट इंडिया दी सा चाव दे पांच दर्याए यानि बियास सतलुज रावी चनाव दे जेलंग इस इलाके नो सत दर्याए हमांदा देस किया जन्दा सी रेक बारे है किया जन्दा है कि अधरियाय रावी दे किनारे बैगे लिखी गई सी अधरियाय रावी ते मुराद असी हड़पा दा इलाका ले सकने हैं लेकिन एक्जेक्ट है नहीं पता क्यों हडपा सी या कोई होर क्योंकि दरियाय रावीदी लेंथ भी कोई चार पाइसो किलो मीटर है में भी आसफ काहाँ साब कहाँ देने कि खैर पंजाब वेच लिखी गई सी लेहाजा साथी सब तो अथेंटिक तारीख और इस्ट्री है जड़ी में मूवी दा जिकर कार्रे हैं मौजियो दाड़ो व दारो वेधि असल वेच पाकिस्तान दा वर्सा है इस आलाके वेच बूलिया जा रही है दारी है जा। ती या सन सिक्रत तो फुटी है और जी आप प्रेंच बारे भी किया जानदा है कि आप प्रेंच तो बात मुझूदा जबाना या या सारे गल्द नजरियात ने कोई किसे दूसरी विचो नहीं निकली ऐसारी या इंडेपेंडेंट खुद मुझार जबाना सी और पहले तो लेकिन गल्द नजरिये देता है किया देता कि सन सिक्रत नाल मेल के जबाना फराकरत बनिया ने जी मजमून ते आखरी सेविच मौमद आसफ खाने जबान दे दो एहम पहलुआं सर्फ ते नहव बारे बहस कीती है सर्फ और नहव दोनों मेल के गराइमर बना देने सर्फ अ यानि सर्फ विच लफ्ज ते नहव बिच जुमला एदोनों राल के वियाकरन या ग्रैमर कहला देने लसानियाद दे माहिरीन दे मताबिक सर्फ यानि लफजाली दे बनियाद दे किसे भी जबान नों किसे दूसरी जबान तो निकले नहीं किया जा सकता सादी पंड़ी विच आजग असे किने इंगलेश दे लफ्ज बोलने हैं किने अरवी दे लफ्ज बोलने हैं और्दी बिच अरवी फार्सी तिर्की किनी या जबाना दे लफ्ज लेदी ने ते दे भी दे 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 लए ने कियों जे जबाना एक दूसरी जबान तो लोड मुताबिक लफ्स लेंदिया देंदिया रेंदिया ने सिर्फ ऊसे जबाना दूझी जबान तो निकले आमने जा सकता जड़ी संटेंट स्ट्रक्चर रेंदिया होए शबालनल अगर मिसाल देनी हुए ते अर्दू ते पजाबी सेम जबानाने क्योंकि एदा कोई भी जुमला एदा कोई भी संटेंट स्ट्रक्चर फाईल फेल मफ्वूल चेंज नहीं हों दे उससे तरह ही रहन दें ने वर्ब नाउन हेल्पिंग वर्ब सारे उससे तरह इने कोई चेंज नहीं है ठीक जी लियाजा किया जा सकता कि अर्दू पजाबी जो निकली है लेकिन एह नहीं किया जा सकता कि पंजाबी अर्भी विचों निकली है या पंजाबी अर्भी विचों निकली है या पंजाबी अर्भी विचों निकली है एससूल दी रोश्णी व लफजाली सांज ये मुख्तलिफ कौमा दे आपसी मेल में लाप दी वजातों है क्योंकि पंजाब वेच शुरू तो लाकि अंग्रेजां ताकि जड़े इन्वेडर्स आए उना कौमा दीता दाद पच्विंजातों ज्यादा है सो उना अक्वाम ने एदे उते असर कीता और एदे लफजाली रिच होंदी गई यदि करीब दी और सब तो वड़ी में साल अर्बी है तुसी वेख़ोसी अपनी जबान विच किस कदर अर्बी फार्सी अंग्रेजी दा लफज बोल दें पर इस लफजी में मासलब तो हर्गेज यह नहीं किया जा सकता कि पंजाबी जबान अर्बी फार्सी या अंग्रेजी तो निकली है सिर्फ सर्फी ते नहवी काईदिया दी पंजाबी ते चीनी विच का अर्बी साज़ लफ सी है यानि सर्फ ते नहव नियां यानि कोज लफ़ से चाइनिज जबान नाल ते कोज जड़ा संटैन स्ट्रक्चर है और चाइनिज जबान नाल मिलदा है लेकिन ओ इत्तफाकन है या एमी एका दुका असर है या नहीं इसी कह सकते कि या चीनी जबान विचों निकली है मुक्दी काल कंक्लूयन है कि पंजाबी नादे मुंडा या द्रावडी टबर दी जबाने ते नाई आरियाई टबर नाल तलक रफ़ती है यानि द्रावडी आरियाई ऐस सारे इन्वेडर्स सी बाद वेच आये ने पंजाबी जबान या इस अलाके दी जबान चलो पंजाबी नादे बाद विच रख्या गया है इस अलाके दी जबान मौंजो दाड़ो वेच सिंधी मौंजो दाड़ो दी जबान इसे तरह बंगाल वेच बंगाली बंगाल ती जबान ऐसारियां पहले तो मौझूद ने ऐ ओधों भी मौझूद सी जदो वेदी बोलन ते संसेकरत लिखन वाले एथे आए ऐ ओधों भी मौझूद सी जदो शक्क पहल भी युनानी बोलन वाले एथे आए सब जबाना नाल एदा लेंड देंड होया सब जबाना दा एहुई तरीका होंदा है लफजा दिया कोई ज़सा जा पारों एस नू किसे जबान नू किसे दूसरे लिसानी टबर नाल जोड़ना गल्ट थे बेबनियाद गल्डे ठीक है जी मुक्तसर जा टापिक है कोई लेंटी नहीं है कोई उखा नहीं है तेन नजरी है तुसी याद करने ने अखीर वेच है किताब नहीं कोई फनी खुदिया ने वो बेशक लेख लेना और अगे सवाल नबर दो मैं तो अनुदास देता है अधर वाइस तुसी क्वेश्चन नबर वन नी त्यार करना है ओके अल्ला हाफ़ज